Hello guys, welcome back to my YouTube channel MK Biology. If you are watching my video for first time then do like, share and subscribe to my channel. In this video we are going to discuss about viral vaccine. So first we see what is vaccine. Vaccination की डेफिनेशन क्या होगी? जो वैक्सीन है वो क्या है, आपकी मेडिकल प्रिपरेशंस होती हैं जो कि हमें हमारी बॉडी को, ह्यूमंस की बॉडी को, किसी भी एनिमल की बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है किसी पर्टिकुलर डिजीज से, ठीक है। ये वैक्सीन की डेफिनेशन है। वैक्सीन में आपका कोई भी सब्सटेंस हो सकता है, जैसे कोई भी Killed आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो सकता है, या लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो सकता है, या एंटीबॉडी हो सकती है, या लिम्फोसाइट हो सकता है, या एमआरएनए हो सकता है। हम वैक्सीन के अंदर वो चीज़ यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, हमारी जब बॉडी के अंदर जाते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट होते हैं जो कि हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं किसी भी पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म से या कोई भी पैथोजन से, ठीक है। आगे देखते हैं, जो वैक्सीन होती है उसमें हम डिफरेंट डिफरेंट सब्सटेंसेस यूज़ करते हैं, जैसे अभी मैंने बताया आपको, ठीक है। हम उनमें क्या कर सकते हैं, वैक्सीन में हम डेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज़ कर सकते हैं, जो आपके जेनेटिकली इंजीनियर्ड जो एंटीजेंस होते हैं उनको यूज़ करते हैं। उनको यूज़ क्यों करेंगे, क्योंकि जो हमारे हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है, उनके अगेंस्ट लड़ने के हमें क्या मिल जाए, हमें इम्यूनिटी मिल जाए, ठीक है। ये आपका क्या था, वैक्सीन था। आगे और देखते हैं इसके और पॉइंट। जो इफेक्टिव वैक्सीन्स होती हैं, इफेक्टिव वैक्सीन्स क्या हैं, हमारी इम्यून सिस्टम को चेंज कर देंगे। चेंज कैसे कर देंगी, जो डेवलपमेंट होती है एंटीबायोटिक एंटीबॉडीज़ की, उनको प्रमोट कर देंगी, जिससे क्या होगा, वो डिजीज़ कोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म पे क्विकली और इफेक्टिवली अटैक करेंगी, ठीक है। जिससे कि हमारे जो डिजीज़, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की डिजीज़ डेवलपमेंट की जो वो कैपेबिलिटी है उसको रोक देंगी, ठीक है। अब आगे देखते हैं जो वैक्सीनेशन टर्म है, वैक्सीनेशन क्या होती है, वैक्सीनेशन इज़ इम्यूनाइजेशन, ठीक है। हमें हमारी बॉडी को इम्यूनाइजेशन करने की प्रोसेस को हम वैक्सीनेशन कहते हैं। किसके थ्रू करते हैं हम, बाय वैक्सीन्स, ठीक है। वैक्सीन्स क्या करेंगी, हमारी बॉडी के अंदर एक्टिव इम्यूनिटी को क्या कर देंगी, प्रोड्यूस कर देंगी, ठीक है। तो उसे ही हम क्या कहते हैं, वैक्सीनेशन। आगे देखते हैं वैक्सीनेशन की हिस्ट्री। जो एडवर्ड जीनर थे आपके, जो ब्रिटिश फिजिशियन थे, उन्होंने 1796 में काउपॉक्स वायरस को एज ए वैक्सीन यूज़ किया था। किसके अगेंस्ट, स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट, ठीक है। 1796 में एडवर्ड जीनर ने काउपॉक्स वायरस को एज ए वैक्सीन किसके अगेंस्ट यूज़ किया था, स्मॉल पॉक्स से बचने के लिए, ठीक है। तो ये आपका 1796 में एडवर्ड जीनर ने किया था। बट जो आपका 1885 है, लुइस पोस्चर और एमिले रोक्स ने क्या किया था, सबसे पहले सक्सेसफुल डेवलप की थी वैक्सीन को, ठीक है, अगेंस्ट रेबीज़, ठीक है। रेबीज़ के अगेंस्ट में जो वैक्सीन सबसे पहले जो इंट्रोड्यूस की थी, डेवलप की थी, वो लुइस पास्चर और एमिले रोक्स ने की थी, ओके। आगे देखते हैं अब फिर आप आते हैं Types of vaccine. आपके मेनली फोर टाइप्स की वैक्सीन है। फर्स्ट है आपकी inactivated vaccine, सेकंड है टॉक्सोइड वैक्सीन, थर्ड आपकी attenuated vaccine एंड फोर्थ आपकी subunit and nucleic acid vaccines. तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं लाइव और attenuated vaccine के बारे में। Live attenuated vaccine कौन सी होती हैं? Live attenuated vaccine वो वैक्सीन होती है जिसके अंदर आपका जो होल ऑर्गेनिज्म या बैक्टीरिया वायरस होता है वो यूज़ होता है, ठीक है। उसमें हम क्या करते हैं, उस बैक्टीरिया वायरस को वीक कर देते हैं, एटेन्यूएट कर देते हैं, जिससे क्या होता है, वो क्या करता है, प्रोटेक्टिव इम्यून रिस्पॉन्स को जनरेट करता है, ठीक है। और क्या करेगा, कोई भी डिजीज़ कोज नहीं होने देगा हेल्दी पीपल के अंदर। ओके, आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है इसमें जो Live attenuated vaccine होती हैं वो क्या करती हैं, स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग लास्टिंग इम्यून रिस्पॉन्स को क्रिएट करती हैं, ठीक है। जो लाइव वैक्सीन है हम कब यूज़ नहीं कर सकते, जिन हम उन पीपल्स पे यूज़ नहीं कर सकते जिनके अंदर क्या है, जो इम्यून सिस्टम है वो वर्क नहीं कर रहा है या वीक है, ठीक है, उनके अंदर हम लाइव वैक्सीन यूज़ नहीं कर सकते, लाइव वैक्सीन नहीं दे सकते उनको, ठीक है। ये इम्यून सिस्टम क्यों वर्क नहीं करता, क्यों वीक होता है, क्योंकि चाहे तो उस बंदे की क्या है ड्रग ट्रीटमेंट चल रही है या कोई उसको और बीमारी है, ठीक है, जिससे क्या होगा, अगर हम उसको क्या कहते हैं वैक्सीन दे भी देंगे लाइव वैक्सीन, ठीक है, तो जो बैक्टीरिया है, वीकेंड बैक्टीरिया, attenuated बैक्टीरिया है, कुछ केसेस में वो क्या हो सकता है, मल्टीप्लाई कर सकता है और डिजीज़ को कोज कर सकता है, इसलिए हम उनके को क्या करते हैं, लाइव वैक्सीन नहीं देते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, इसके एग्जाम्पल देखते हैं Live attenuated vaccine के। सबसे पहले वैक्सीनिया जो स्मॉल पॉक्स के लिए है, measles, mumps and rubella MMR combined vaccine है जो, वेरिसेला आपके चिकन पॉक्स के लिए, influenza nasal spray, rotavirus, zoster and yellow fever, ये आपके एग्जाम्पल्स हैं इसके Live attenuated vaccine के, ठीक है। आगे देखो, अब अब आती है हमारी inactivated vaccine. Inactivated vaccine को हम Killed वैक्सीन भी कहते हैं, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, जो वायरस का पार्टिकल है उसको देते हैं, या बैक्टीरिया आपका या कोई पैथोजन, ठीक है, उसको फिर हम ग्रो करवाते हैं, फिर उसको हम किल कर देते हैं, ठीक है। किल करने से क्या होता है, उसकी डिजीज़ कोजिंग जो प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, ठीक है। ये आपकी inactivated vaccine है। इसमें आगे और देखते हैं, जो ये डिजीज़ कोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म है इसको हम किल कैसे करेंगे, by with the method of chemical heat and radiation, ठीक है। जो ये वैक्सीन है आपकी इनएक्टिवेटेड या Killed वैक्सीन, ये आपकी मोस्ट स्टेबल होती है और सेफर होती है आपकी लाइव वैक्सीन से, ठीक है, क्योंकि इसमें जो डेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है वो म्यूटेट नहीं कर सकता दोबारा से, ठीक है, और ना ही कोई डिजीज़ कोज करेगा, ठीक है। आगे देखो, अब जो क्या कहते हैं हम वैक्सीन प्रिपेयर करने के लिए जो हमें जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या वायरस है, ठीक है, उसको हम किल करते हैं, मेनली हम दो रूट से करते हैं, ठीक है। फर्स्ट हमारा हीट से, सेकंड हमारा केमिकल मेथड से। केमिकल हमारे कौन से केमिकल हैं, सबसे पहला हमारा केमिकल है फॉर्मेल्डिहाइड बीटा प्रोपाइलो एसीटोन, ठीक है, ये आपका केमिकल है। ट्रेडिशनली एजेंट जो हमारा इनएक्टिवेशन के लिए यूज़ होता है, वायरस के इनएक्टिवेशन के लिए, वो हमारा फॉर्मेलिन है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आप याद रखना, ट्रेडिशनल एजेंट कौन सा है आपका, फॉर्मेलिन।
ओके, आगे देखते हैं इसके एग्जाम्पल क्या है। इसके एग्जाम्पल, मेनली एग्जाम्पल इसके तीन हैं, polio, hepatitis A and rabies. ये इसके मेन एग्जाम्पल्स हैं इनएक्टिवेटेड और Killed vaccine के। ठीक है, तो गाइज ये था आपका वैक्सीन। आई होप सबको समझ में आ गया है। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching my video.